अधिया नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल में आप सब का हरदिक स्वागत है कैसे हैं आप सब आशा करती हूं आप सब अच्छे होंगे अपने-पने कामों में बेस्थ होंगे तो दोस्तों आज मैं एक ऐसा वीडियो आपके सामने लाने वाली हूं जिससे आपको बहुत प्रेणा मिलेगी और अगर आप गार्डन का सवक रखते हैं तो आप जरूर अजमा कर देखें और मैं तो यही कहते हूं कि प्रकति से जुड़े रहें मन खुस रहता है और थोड़ी देर अगर हम अपने लगा हुए पौधों की बीच में बैटते हैं तो बड़ा अच्छा फिल होता है तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए है तो प्लिज हमारे चैनल को सब्सराइब करें बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले हैं तो फ्रेंडस आज हम बात करने वाले हैं चांदनी सनलाइट से और कितना समी सेडिया और कितनी ở इसे फर्टिलाजर किया ह 기대 कोई सकता है और जदा फूल पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए तो आज सब हम इस वीडियो में बताने यह बने रहें वीडियो के लाश तब आगर एक थोड़े सा भी वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा कि आपको यह हमारा वीडियो कैसा लगा तो फ्रेंट्स इस प्लांट को लगाया हुए हमें ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है कम से कम तीन महीने हुआ है और तीन महीने के अंदर देखे इसकी ग्रोथ कितने अच्छी और कितना काफी बहुत ज़्यादा बुसी प्लांट हो गया है और हर एक ब्रांच में इतने से लगाया था पहले इस प्लांट की टहनी छोटी सी जैसे यह हमारी ब्रांच है यह देख सकते हैं यहां से ले करके इतनी मैंने जो प्लास्टिक की बोटल हो या काज की बोटल हो उसमें आप कट करके तिर्चा जैसे कलम होती थी पहले कलम से लिखा जाता था उस तरह से आप कट करके बोटल में डाल दीजे ये वाला हिस्सा आप बिल्कुल ना रखें ये और डाल कर रख दीजे तीन हपते में आपकी इस इसको दबा देजिए और जैसे ही आपका प्लांट ये अच्छी ग्रोथ पकड़ता है उस समय फटलाजर इस प्लांट को कोई भी फटलाजर दे सकते हैं जिस समय आप पौधे को लगाते हैं और लेकिन जब इसमें फूल कलिया आने लगे तो आप इसमें जो आप सब्जी बन आते हैं प्याज कछिलका वो बहुत ही कारगर है इस चांदनी प्लांट के लिए तो आप उसको फेंके नहीं और उसको एक लीटर पानी में कम से कम अगर आप चार-पांच प्याजर डालते हैं सब्जी में तो उसकी छिलके निकाल करके जो है पानी में डाल दें तो एक दि तो आप बाकि जिन में फूल आने वाले हैं उन पौधों में आप डाल सकते हैं और उसका जो है छिरकाओ करें वो कलर चेंज हो जाएगा एक दिन में ही जब प्याज के शिलके पानी में डूबे रहते हैं तो उसका कलर ज़रूर चेंज हो जाएगा तो आप उसको जो है उपर छिरकाओ भी कर सकते हैं और सोयल में भी डाल सकते हैं गमले की मिट्टी में भी डाल सकते हैं और मैंने यही किया है मैंने तो सभी तकरीबन सभी पौधों में डाला हुआ है देखिए आप उस समय गे देखिए उधर मालती कितनी अच्छी खिल रही है और ये देखे मोगरा है और ये बड़ी चांदनी है ये देखे बड़ी चांदनी में भी हमारी फूल आने लगे हैं ये देखे और कलियां तो बहुत आई हुई है ये देख सकते हैं तो मैंने दोस्तों यही फेटलाइजर डाला है और आप देख सकते हैं देखे ये गुड देख सकते हैं इधर यह देखिए बेला में कितने फूल आ रहे हैं मैंने ज्यादा तर प्यास कैसे चीलक 教 किया हुआ है यह यह देखिए बहुत आज कल बहुत फूल खिल रहे हैं क्युक्न Bowl ईक망 तो फ्रेंडस, आप यह तारीका एक जरूर अजमा कर देखें आपको जरूर अच्छा रिजल्ट मिलेगा और क्योंकि मैं जिस चीज का एक्सपेरिमेंट करती हूं जो एक्सपेरिमेंट मैं करती हूं खुद वही आपके बीच में मैं सेयर करती हूं यह देखें मैंने कितने फूल तोड़े हैं और अभी भी लग हुई है यह देख सकते हैं और बहुत खुसबु आती है इन फोलों में देखें बहुत कई कई प्लांट हैं इसके हमारे पास जो बहुत खुसबु आती है आप एक नजर हमारे गार्डन पर भी ॲाल सकते देखिए फूलों से भरा हुआ है हमारा गार्डन तो यही तरीके अपनाएं और अपने गार्डन में भर-भर के फूल पाएं देखिए यह जो है बहुत ही बड़ा बेला का फूल है मोगरा जिसे बोलते हैं यह चोटा वाला है तो हमारे गार्डन में कई प्रकार के हैं खास अच्छा लग रहा है और इधर देखें यह मालती मालती भी गुच्छों में खेली हुई है यह देख सकते हैं इसके टहनिया नीचे तक है यह देखें ओके बाए बाए फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में